सर्दी में इंसान पहनने लगे गर्म कपड़े तो भालू भी दुकान में जागुसा कपड़े के गुदाम में भालू को देख मचा बवाल, सबके बिगडने लगे हाल आलसी जानवर के चलते ही लोग भागे, कपड़ों को देखने लगा भालू सर्दी का मौसम है ऐसे में ठंड तो सबको लगती है इंसान घरों में दुबके रहते हैं जो भी बाहर निकलते हैं तो वो गर्म कपड़े पहन कर निकलते हैं अब ठंड तो इंसानों को ही बस लगती नहीं है जानवरों को भी ठंड महसूस होती है ऐसे में जिस जानवर को सब से आलसी माना जाता है उसे भी उटकर अपने लिए गर्म कपड़े खोजने पड़ गए हम बात कर रहे है एक भालू की जिसकी तस्पीरों ने सभी को हैरान कर दिया है वीडियो में आप देखी रहे होंगे कि किस तरह से एक भारी भरकम भालू एक दुकान में घुज गया वो वहां पैकेट रखे गए थी सब पैक थे और भालू ये देखकर गुसे से लाल हो रहा था दरसल पूरा मामला ऐसा है कि जिस भालू को आप देख रहे हैं वो भालू एक कपड़े की दुकान में भालू क्यों खुसा है क्या किसी गर्म कपड़े की तलाश में है या फिर वीडियो कहां का है। पीते 20 दिसंबर की बताई जा रही है कांग केर में फैमली कलेक्शन के नाम की कपड़े की दुकान है जहां 20 दिसंबर की शाम 4 बजे जब फर्म के संचालक ने अपने वरकर को दुकान के दूसरे कमरे में सामान के लिए भिजा कर्मचारी जैसे ही पहुचा तो नजारा दे गया जिसकी मदद से भालू खेट की तरफ निकल गया घर और दुकान में भालू के घुसने की कोई पहली वारदात नहीं है इससे पहले भी खाने की तलाश में जंगल से भालू रहाईशी आलाकों तक पहुच जाते हैं कांग केर से पहले मरवाही गाओं में खाने की से खाना बहुत अच्छा लगता है इनका सबसे प्रिये खाना मदमख्य का छता ही है